तो हेलो फ्रेंज मैं उप्रत्म और आप देख रहे हो प्रत्म 9RT's YouTube चैनल पिछली वीडियो में मैंने कलर पैंसिल बेसिक टेकनिक्स के बादे में बताया था आज की वीडियो में मैं कलर पैंसिल से स्केज बना कर भी दिखाऊंगा और आपको सिखाऊंगा भी और जिसने भी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो डिस्क्रिप्चन में मैंने लिंक दे रहा है तो पिछली वीडियो आप देख सकते हो अगर आप मेरी वीडियो होमपेज पर से देख रहे हो तो प्लीज मेरी वीडियो पूल स्क्रीन पर देखिए पूल स्क्रिंज पर देखने से मेरी वीडियो आपको समझ आई ही तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब और ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन अलका नौटिफिक्रिशन दबा दीजेगा तो चले प्रेंट्स वीडियो शुरू करते हैं तो मैं ये वाली कलर पैंसिल्स का यूज़ करने वाला हूँ और वाइट कलर से हम ब्लैंडिंग करेंगे और अभी मैं स्कीन कलर ले लेता हूँ ये स्कीन कलर ये भी स्कीन कलर में काम आएगा ये ब्राउन कलर है ये पिंक कलर और ये भी लाइट ब्राउन कलर है और ये गोल्डन ब्राउन यलो कलर ले लिया हमने यह सारे color skin color में काम आएंगे और केसरी color भी ले लेता हूं अभी तो जैसा कि यह सारे color skin color में काम आते गाई skin color बनाने में help करते है समझ लीजे कि आपकी skin पर थोड़ी थोड़ी सूरज की किरने आ रही है तो थोड़ा दोस्तो yellow color का भी use होता ही है guys तो उसे बनाने के लिए yellow color भी चाहिए होगा और किसी किसी की थोड़ी गुलाबी skin भी होती है तो गुलाबी color का भी use करना होता है guys इसमें जरूरी नहीं कि गुलाबी color का use करना हो हलका हलका light pressure देना होता है गुलाबी screen होती है किसी किसी की तो आपको ये ध्यान में रखना है guys और मैंने guys शिर्फ यहाँ पर दिखाया है कि ये सारे colors use होते skin color में तो आप ये मत समझ लेना कि ये सारे colors में skin में use करने वालो अभी जो sketch बनाऊंगा जितने skin में लगेंगे उतने ही में use करने वालों guys तो चलिए guys वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों आप समझी गए होंगे कि मैं किसका sketch बना रहा हूं तो guys मैं इनकी आखों में पहले तो guys black color चे शुरू करता हूं guys मैं तो इनकी आखों में मैं feel कर रहा हूं black color और जहाबर भी white area है उसे मैं छोट डूंगा जो चमक रहा है उनकी आखे चमक रही है जिसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो पहले black color जहा जहा लग रहा है वहाँ करूंगा और अब मैं guys brown color feel करने वाला हूं तो दोस्तो heavy pressure देना होगा guys क्योंकि वहाँ पर dark area है तो heavy pressure देना ही होगा तो यहाँ पर थोड़ा heavy pressure दे रहा हूं जहा जहा लग रहा है वहाँ heavy pressure दे रहा हूं और अब मैं guys यह वाली color pencil का use करूंगा यह light brown color है थोड़ा सा और इसका use guys थोड़ा हलकी skin में use करूंगा और guys जहाँ जरूरत है वहाँ मैंने brown color के उपर black color भी fill किया है क्योंकि वहाँ जादादार के रिया था तो जहाँ-जहाँ मुझे ऐसा लगा कि brown color के उपर black color fill करना चीए तो मैंने fill कर दिया आप भी ऐसा कर सकते guys तो दोस्तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा थोड़ा इनका skin गुलाबी color का भी है आपको शायद नहीं दिख रहा होगा दोस्तो फोन में पर मुझे दिख रहा है आपको भी ऐसा लगे कि थोड़ी थोड़ी गुलाबी skin है तो उसके उपर हलकी हल कि गुलाबी color की layers चड़ानी होगी light pressure देना होगा अब ज़रूरी नहीं है कि guys आप color pencils यूज कर रहे हो तो color pencils सी यूज करो black pen का भी यूज कर सकते हो आप इनकी आखों को ज्यादा dark बनाना था तो इसलिए मैंने black pen का यूज कर दिया तो guys color pencil से यह ज्यादा dark नहीं हो रहा था तो मैंने सोजा कि इस पर doms pencil का यूज कर दूँ doms pencil से यह अच्छी तरीके से dark हो जाता है तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ dark doms की pencil से दोस्तो color pencil से यह ज्यादा dark नहीं हो रहा था तो मैंने black pen का यूज कर दिया इसमें जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि जाह जाह मुझे ऐसा लगा वहाँ मैं black pen का यूज कर रहा हूँ अब मैं इनके होटो मैं brown color फिल कर रहा हूँ heavy pressure देखे जहाँ जहाँ ऐसा लगे कि heavy pressure देना है तो heavy pressure दे दीजिये अब मैं guys red color का use कर रहूँगा इनके होटो पर layer चड़ाऊंगा red color की और उसके बाद black color की थोड़ी सी layer चड़ानी होगी जहाँ लगे कि black color फिल करना है वहाँ black color फिल कर जिये अब मैं guys indenting technique का use कर रहा हूँ बन पड़ी ball pen से मैं यहाँ पर इनकी मुझे draw कर रहा हूँ white white मुझे है इनकी और guys जिसको भी नहीं पता कि indenting technique क्या है वो एक बार youtube पर indenting technique के बारे में जरूर जान लीजेगा सर्च करके वहाँ पर guys मुझे ऐसा लगा कि हलका हलका green color भी है तो मैंने green color यहाँ पर फिल करना से शुरू कर दिया लाइट प्रेशर देखें अब guys मैं उसके उपर black color भी फिल कर रहा हूँ क्यूंकि वहाँ पर मुझे हलका हलका dark भी दिख रहा था तो dark तो black color से ही होगा तो मैंने black color फिल किया तोड़ा सा अब guys यहाँ पर black color की layer चड़ानी होगी क्यूंकि हलका हलका black color का छाओ भी आ रहा है जैसा कि आप यहाँ पर reference पिक में यहाँ पर देखी सकते हो आपको तो पता ही होगा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आप white color से blending कर सकते हो तो blending गाइस पुरा sketch बन जाने के बाद ही आपको blending करनी है यहाँ पर मैंने दिखाया नहीं कि blending किस प्रकार किसे करें आपको पिछली वीडियो में पता चल जेगा है दिस्क्रिप्शन में मैंने link दे रहा है ति blending क्या है वो आपको समझा आ जाएगा पिछली वीडियो देखकर कि यहाँ पर गाइस मुच्छों में मैंने इंडेंटिन टेकनिक का यूज किया था अब कि अगया है तो दोस्तों मैं इस स्केज को बहुत ही जादा रियलिस्टिक बना सकता था बड़ तो मैंने नहीं बनाया अब क्यों कि गयाँ इस चैनल को कोई सस्क्राइब नहीं करता कोई मेरी उड देखता ही नहीं गाइस तो सस्क्राइबर नहीं बढ़ रहे तो उस वजे से मेरा मन भी नहीं करता आप कि एसा वीडियो बनाऊ sketching related तो आप लोग support कीजे इस चैनल को इतनी मेहनत करके sketch बनाता हूँ और अभी तक मेरे सिर्फ 300 ही subscriber हुए है गाइस अब वीडियो इतने सारे बना दिये इतनी मेहनत इस चैनल पर किये गाइस और subscriber नहीं बढ़ रहे मेरे और गाइस मुझे पूरे दिन में सिर्फ एक घंटे का समय मिलता है और इसलिए मुझे समय लग जाता है वीडियो अपलोड करने में और जैसे करते से करके मैं वीडियो अपलोड करता हूँ ल क्याने क्यों तो आप वीडियो को देखते नहीं हो तो प्लीस गाइस वीडियो को देखते जाइए और वीडियो को शेहर जरूर कीज़ दिया और ऐसे ही वीडियो में बनाते रहूंगा फीड़ी मुझे सपोर्ट कीज़ी दिए सिर्फ 300 ही सस्क्राइमर से मेरे तो प्लिस चैनल को कर दीजे सर्सक्राइब और ऐसे वीडियो सबसे पहले रिखने के लिए बेल आइकन अलका नोटिफिकेशन दबा दीजेगा तो मिलते हैं गाइस नेक्ट वीडियो में बाई